चालिस की उम्र में भोधपूरी एक्ट्रेस ने की खुदकुशी मरने से पहले फेस्बूक पर फैन्स से की थी बातें फिल्म इंदस्ट्री से पिछले कुछ महिनों से लगातार बुरी ख़बरे सामने आ रही है लगातार इस वक्त सभी की नजने सुसान सिंग राजपूत और दिसा सालियान केस पर टिकी हुई है इस भी जहां कल यानि 6 अगस्त को क्योंकि सास भी कवी बहुक फैम टीवी एक्ट्रस समीर सर्मा के सुसाइड ने सभी को हैरान कर दिया वही अब भोचपूरी एक्ट्रेस अनुपमा पाठक के सुसाइड करने की ख़बर सामने आई है महाच 40 साल के उर्म में अनुपमा पाठक ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया एक न्यूज एजेंसी के ट्विट के मुताबिक उन्होंने मुंबई स्थित अपने फ्लैट पर फांसी लगा कर जान दे दी है अनुपमा की बोडी उनके मुंबई के दहिसर स्थित घर में फंदे पर लटकी पाई गई अनुपमा मौत से एक दिन पहले ही सोसल मीडिया पर लाइव आई थी और अपने फैंस से रूबरू हुई थी ख़बरों के अनुसार अनुपमा के फ्लैट से एक सुसाइट नोट भी मिला है जिसमें उन्होंने ये कदम उठाने के दो कारण बताये हैं इस सुसाइट नोट में लिखा है मैंने एक दोस्त की रिक्वेस्ट पर मलाड की विश्डम प्रोडूसर कंपनी में दस हजार रूपे निवेश किये थे कंपनी को मेरे पैसे दिसंबर 2019 में वापस करने थे कंपनी मेरा पैसा वापस करने में आनाकानी कर रही है अनुपमा ने निधन से पहले आखरी बार अपने फैंस से फेस्बुक लाइब में बहुत सारी बाते शेयर की उन्होंने कई उन बातों का जिक्र किया जो आम तोर पर लोग किसी के मरने के बात करते हैं उन्होंने वीडियो में बताया था कि उनके साथ धोखा हुआ है और वह अब किसी पर भरोसा नहीं कर सकती है अनुपमा ने फेस्बुक लाइब में कहा था अगर आप किसी पर भरोसा करके उसे अपनी प्रोब्लम बताते हैं कि कहीं आप अपनी जान देने के बारे में सोच रहे हैं तो वह आपका कितना भी अच्छा दोस्त क्यों नहों वह आपको उससे दूर रहने के लिए ही कहेगा क्योंकि कोई भी नहीं चाहता कि मरने के बाद वह आपकी बज़र से मुसीबत में ना पड़ जाए यहीं नहीं वह दूसरों के सामने ना सिर्फ आपका अनादर बलकि आपका मजाक भी उड़ाएगा इसलिए कभी भी अपने समस्याओं को किसी के साथ साजा ना करें और कभी किसी को अपना दोस्त न समझें आपको बता दे कि अनुकमा बिहार के पूर्णिया जिले की रहने वाली है उन्होंने भोजपूरी फिल्म और टेलिवीजिन मे काम किया है पुलिस ने शिकायत दर्ज कर जाच शुरू कर दी है हलो है कि अधि या नहीं कि नमस्ते मैं आज अपनी बाते कि शेयर करने आई है मैं प्रायल देखती हूं कि कि किसी की अगर मौत हो जाती है ना उसके मरने के बाद लोग बहुत सारी बाते करने लगते है कि अरे पहले बताया नहीं बताते तो कुछ भलने कलता कुछ तो करते कुछ तो होता यह सब कहने की बात है यह सब कहने की बात है आज आज वो पत्रकार आत्मत्या कर ली है उस पे आप लोग सवाल कर रहे हो कि पहले कुछ हुआ होगा बताई क्यों नहीं बताती तो कोई त आप कभी भी आजमा के देखो, आप खुद आजमा के देखो, यह पहली बात तो यह है कि ऐसे कदम लोग तब उठाते हैं, जब हर तरह से ठक जाते हैं, उसका दिमाग काम करना बंद कर देता है, और कोई वक्त पे आके खड़ा नहीं होता, मदद नहीं करता है, आप कभी किसी को आजमा के देखो, आप बोल के देखो, कि हमारी यह प्रॉब्लम है, और यह बज़े है, इस बज़े समा अत्मत्या करने जा रहे हैं, आप मेरे दोस्तों हो, तो इसकी रिजन में आपको बता के जा रहे हूं, ताकि आप दुनियों को बता सको कि उसका रिजन करेंगे इस प्रॉब्लम के वज़े से हम यह करने जा रहे हैं वो उसको सिधा न लेके उल्टा लेते हैं वो यह कहते हैं कि आप इसमें मुझे क्यों बता रहे हो मुझे क्यों सुना रहे हो मुझे क्यों घसीट रहे हो मैं फस जाऊंगा अगर आपको कुछ हुआ तो तो ये सब बाते करने लगते हैं वो एक वक्त के लिए ये नहीं सोचते हैं कि उसके मरने के बाद वही लोग दुनिया बर में डिंडोडा पीटते हैं कि आरे मुझे तो पता ही नहीं था मुझे पता चलता तुम्हें ये करता मैं वो करता जिसको आप बहुत खास दोस्त समझेंगे न वही दोस्त आपके उपर उंगली उठा देते हैं कि आपके वज़े से हम फास जाएंगे आप ऐसी बात हमसे ना करो दूसरी बात आप खुद को ऐसा बनाओ कि आपके उपर हर कोई विश्वास करें लेकिन आप कभी किसी के उपर विश्वास मत करें ये सिक मैंने पाई है इस दुनिया में तिसरी बात है आप अपनी तकलीफें, अपना प्रोब्लम्स किसी से शेयर मत करो किसी को अपना दोस्त मत समझो कोई किसी का दोस्त नहीं है सब जूटे हैं, सब मकार है सब कहने की बात है कोई किसी का दोस्त नहीं है आपके बातों को मजाक बनाया जाएगा आपके हंसी उड़ाई जाएगी यही चीज होती है दुनिया में मैंने यह सब बाते बहुत करीब से देखी है बहुत सारा अनुभाब पाई हूँ इसलिए मैं आज शेयर कर रही हूँ वैसे तो मैं लाइब आती नहीं जब कुछ ऐसा अर्जेंट रहता है तभी मैं आती हूँ जो इंसान जिन्दा रहता है ना आप जब किसी से फोन पे बात करेंगे कोई अपनी बात शेयर करेंगे ना आप उसको रिकॉर्ड करके एक मोबैल से दुसरे मोबैल में फरवर्ड किया जाता है ये सुनो ये ये बोल रही थी उसका उस तरीके से मजाग बनाय जाता है आप किसी को अपने दिल की बात शेयर करो वो उस जगह से दस जगह पहुँचाता है ये देखो ये ये बात एक बोल रही थी मतलब आप मरते वक्त भी अपने दिल की बात अगर किसे से शेयर करो तो उस वक्त भी इंसान आपको नीचे दिखाने से या आपकी बेज़िती करने से बाज नहीं आते हैं हर इंसान को अपनी फिकर रहती है कि मेरा इझ्जत मेरा नाम खराब ना हो भले किसी की जान जाती है चली जाए आप अगर किसी को बोल दो इस वज़े से मैं जा रही हूँ ये वज़ा है तो बोलेगा ये छोटी सी वज़ा के लिए कोई जान दे देता है उसके मौजबूरी, उसके problems, उसके हालात से किसी को कोई लेना देना नहीं है, किसी को कोई मतलब नहीं है, उसके problems क्या है, उसके मजबूरी क्या है बस आप अपने आप में ही जीओ, ये दुनिया की रीत है यहां ये भी है कि अगर कोई एक निवाला खिला देता है, वो बोलता है कि बहुत बड़ा एहसान किया है और उस एहसान के बदले में, आपका क्या-क्या जाता है और क्या-क्या जाएगा, उसका आप अंदजा भी नहीं लगा सकते हो लोग पागल करार दे देते हैं लोगों को मैंने बहुत नजदिक से देखाए यह सब चीजे तो यही मैं कहना चाहूंगी कि हर इंसान जो मरता है अपने खुद के वज़े से मरता है चाहे मैं रहूं या दुनिया रहे कोई भी अगर मरता है तो वो खुद के वज़े से मरता है क्यों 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 कि वो सामने वाले को उपर विश्वास करते हैं कभी किसी को उपर विश्वास मत करो किसी को अपना मत समझो सामने वाला आपका फाइदा उठा रहा है, आपको अपना नहीं समझ रहा है, तो आप भी सिर्फ फाइदा उठाओ, विश्वास मत करो, विश्वास करोगे, तुम्हारे जाओगे, खुद से खुद की मोत बुला लोगे, ये बाते मुझे शेयर करनी थी, और प्राया मैं देखती हूँ, फेस्वुक पे किसी के मरने के बाद, अरे उसको क्या हुआ था, एक बार तो बोलती, एक बार तो शेयर करती, उस तो उसका हल निकलता, अरे हल निकलने से ज़्यादा तो उसका मजाग बनाया जाता है, उसकी हंसी उड़ाई जाती है, उसका करेक्टर जो नहीं रहता है, वो भी उसके बारे में बताया जाता है, और सिधे पन का तो बहुत ही ज़्यादा फाइदा उठाया जाता है समल जाओ, सुधर जाओ सिधे पन से सिर्फ आपको घर्टा ही होता है नफ़ा नहीं आप समझते हो, मैं सिधी हूँ मैं जैसे किसी के साथ दोखा नहीं करती, तो मेरे साथ भी कोई दोखा नहीं करेगा नहीं, ये गलत है, ये रॉंग है आप सिधे हो, आप अपने सिधे पन को समझो कि आप सिधे हो लेकिन दुनिया उसका फाइदा उठाएगी उसको अनेको रूप दिया जाएगा तो इन सब चीजों से आप बचो और किसी के मढ़ने के बाद फेस्बूक पे ये मढ़ डाला करो उसने बताया नहीं उसके क्या प्रॉब्लम थी क्या परिशानी थी कोई भी ये सब चीजे मत करो क्योंकि आप जो डालते हो ना आपको एहसास नहीं है आपको पता नहीं है मुझे पता है मुझे एहसास है क्योंकि मैंने बहुत नजदिक से देखे हैं ये सब चीजे आज को अगर मैं मर जाती हूँ तो मेरे मौत का जिम्मेदार कोई नहीं है उसकी जिम्यदार मैं खुद ही हूँ, अगर कोई हालात पैदा हुआ है तो उसकी जिम्यदार मैं खुद हूँ, दुसरा कोई नहीं है, उसमें पुलिस, मीडिया, समाज, किसी को उपर उंगली उठाए ये दोस्त था उसने कुछ कहा होगा, या वो भाई था उसने कुछ कहा ह होगा न न अगर किसी कुछ कः किसी करा वह हालात हम ने खुद पैदा कई हमने वह मोका दिया वह हलात पैदा हुआ होम दुसरे के उपर क्यों उठाएं उसके जिम्हदार हम खुद हैं हम किसे और को क्यों दोशीट हरा हैं Galaxy distant Sport exist ही कहना था मेरे मन में दिल दिमाग में ये बात थी, मैं शेयर करना चाहती थी, तो इसलिए मैं लाइव आये थी, थैंक्यू कि आप लोग आए, अजय सिना आप आए, हरियोन शंकर जी, आप सब का शुक्रिया, आप सबने मुझे सुना, अब मैं कहां तक सही हूँ, कहां तक गलत हूँ, ये तो आप लोग निनाय करोगे, बट हाँ, मैंने जो कुछ भी काया है न, सो समझ के बोली हूँ, बहुत करीब से इन सब बातों से गुजरी हूँ, देख बाकी बाइ-बाइ, सब लोग खुछ रहे हैं, गुड नाइड, इंडियान उज वैरल्टी रिपोर्ट